हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपना चैनल cric11k में। दोस्तों हम यहाँ पर बात करेंगे SBS वर्सेस यहाँ पर PPS के बीच में होने वाले West Indies T ten blast का आज के दिन का मुकाबला दूसरा मुकाबला रहेगा जो होने वाला है आज रात में बारह बजे। इस मुकाबले की हम बात करेंगे दोस्त, अगर आप भी इस मैच में अपनी बेहतरीन dream11 की टीम बना रहे हो तो इस वीडियो को पूरा देख लेना, क्योंकि इस मैच की हम बात करेंगे दोनों ही टीमों की बैटिंग ऑर्डर के साथ में बॉलिंग इन्फॉर्मेशन क्या रहेगी, कौन कितने ओवर की बॉलिंग करके देगा, आज के मैच में कैप्टन सीबीसी किसको करना है मेरे भाई, साथ में अपनी स्मॉल लीग की टीम अगर बना रहे हो तो स्मॉल लीग की टीम में कौन से खिलाड़ी होने चाहिए, जीएल की टीम बना रहे हो तो जीएल की टीम में एज अ ट्रम्प खिलाड़ी कौन से हो सकते हैं, क्योंकि ये मुकाबला बहुत ही शानदार है। क्योंकि आपको पता है मेरे भाई ग्रैंड लीग जीतना ना सबसे ईजी रहता है टी के मुकाबले में। साढ़े चार करोड़ की लीग है, बहुत ही बेहतरीन मेगा कॉन्टेस्ट आपको देखने को मिल जाएगा। इस मैच की प्रॉपर जानकारी आपको दूंगा, बस आपको करना क्या है, वीडियो को लास्ट तक देखना, चीज़ों को समझना, ताकि आप सही तरीके से एक बेहतरीन टीम बना पाओ और अच्छी खासी विनिंग कर पाओ। तो चलो फटाफट से वीडियो को हम करते हैं स्टार्ट और देख लेते हैं सारी इन्फॉर्मेशन। तो चलो फटाफट से वीडियो को हम करते हैं स्टार्ट। देखो सबसे पहले हम बात करेंगे पिच रिपोर्ट की। पिच रिपोर्ट से मैं स्टार्ट करूंगा, एक एक खिलाड़ी के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन आपको देके चलूंगा ताकि आप सटीक टीम बना पाओ। सौ पार्क के ग्राउंड पर यह मुकाबला होने वाला है, ध्यान देना, रात के बारह बजे यह मुकाबला खेला जाएगा। एक बैटिंग ट्रैक रहेगी जहां पर ठीक ठाक आपको रन बनता नजर आएगा। रन्स की मैं बात करूं तो बता दूं आपको अभी तक जो मुकाबले खेले गए हैं अस्सी से लेकर एक सौ बीस के बीच में आपको स्कोर देखने को मिलेगा। विकेट्स भी गिरते हैं, रन्स भी बनते हैं। टोटली बात करें तो पूरा खेल ऑलराउंडर का आपको देखने को मिलेगा। स्पिन हो चाहे फास्ट हो, दोनों को इक्वल सपोर्ट आपको देखने को मिल जाएगी। हम सबसे पहले बात करेंगे अपनी पहले टीम SBS की टीम की। अब देखो सबसे पहले मैं बात करूं SBS की टीम की, तो मेरे भाई यहां पर बिल्कुल भी आप स्किप मत करना, क्योंकि प्रॉपर जानकारी आपको यहीं पर देके चलने वाला हूं। सबसे पहले बात कर लेते हैं SBS टीम की बैटिंग ऑर्डर की। तो आपको बता दूं, देखो सबसे पहले तो ओपन करेंगे एल सिमेंस, लेंडल सिमेंस, जो कि बता दूं ओपन करेंगे। पिछले कई मुकाबले ये नीचे खेल रहे थे, प्रॉपर नंबर छः पर खेल रहे थे, बट अभी के लिए रिसेंटली ओपन कर रहे हैं। तो भाई साहब ओपन करेंगे डी डोगलस के साथ में, डिलियन डोगलस के साथ में ओपन करेंगे। डी चार्ल्स आएंगे नंबर तीन पर, नंबर चार पर आएंगे जोशुआ जेम्स, नंबर पाँच पर आएंगे डेनियल विलियमसन, नंबर छः पर आएंगे जेस जॉन रस जागेर सर, नंबर सात पर आएंगे जस्टिन जोसेफ, नंबर पाँच आएंगे केलोन, उसके बाद से सी हेनरी रहेंगे, एंटोनी प्रोविडेंस रहेंगे और एंटोनियो प्रोविडेंस। तो ये इनकी बैटिंग ऑर्डर रही थी लास्ट मुकाबले के अकॉर्डिंग। देखो लास्ट के दो मुकाबले का मैंने रिसेंट फॉर्म इनके नाम के आगे मेंशन कर दिया ताकि आपको समझने में आसानी हो, क्योंकि दस ओवर के मुकाबले में बहुत सारे बैटिंग ऑर्डर में बदलाव हो जाते हैं। आपको जैसे मैंने ऑलरेडी बता रखा है कि भाई एल सिमंस पहले नीचे खेल रहे थे नंबर छः पर, आज लास्ट मुकाबले खेले ओपन छियालीस का स्कोर किया, दो विकेट भी निकाल लिए। तो जो टॉप ऑर्डर में खेलेगा वो इंपॉर्टेंट हो ही जाता है, डिपेंड करता है क्वालिटी में हिटर है कि नहीं है, ठीक है, क्योंकि दस ओवर का मुकाबला है। अब देखो इनकी जो बैटिंग ऑर्डर है लास्ट मुकाबले के हिसाब से इस प्रकार से थी, ठीक है। लेकिन बता दूं आपको कि दो खिलाड़ी जो कि भाई टी वेबस्टर और यहाँ पर ट्रेंस हिंड नहीं खेले थे, अगर भाई साहब खेल जाते हैं तो कैप्टनसी वीसी वाले चॉइस है। टी वेबस्टर बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हैं और यहाँ पर टी हैंड्स भी बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हैं। टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करता है टी हैंड्स एज ओपनिंग करते हुए और टी हैंड आपका नंबर पाँच पर खेलते हुए दिख जाएगा। तो वही चीज़ है। देखो अभी के लिए तो हम मान के चलेंगे भाई साहब कि ये ग्यारह खिलाड़ी खेलने वाले, इसके अकॉर्डिंग अपनी टीम हम बनाकर चलेंगे। लेकिन मालूम चलता है भाई साहब ये दो खिलाड़ी खेल चुके हैं, तो उसके अकॉर्डिंग हमारी टीम में बदलाव होंगे जो मिलेगी आपको टेलीग्राम चैनल पर, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको दिया है, तो जुड़ के रहना क्योंकि फाइनल अपडेट आपको वहीं पर देखने को मिलेगा।
अब देखो यार बैटिंग ऑर्डर की मैं बात करूँ तो एल सिमन लास्ट मुकाबले खेले, पार्ट टाइम में बॉलिंग कर गए एक ओवर, वरना बॉलिंग ये करते नहीं है। छियालीस का स्कोर किया था, प्रॉपर हिटर है। डी डगलास की बात कर लेते हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हैं, रिसेंट फॉर्म इनके नाम क्या लिख दिया है। डी चार्ल्स ने अच्छा किया, दो ओवर की बॉलिंग करते हैं, चार विकेट निकाले, दस का स्कोर किया। जोशुआ जेम्स की बात कर लेते हैं, छः का स्कोर किया, लास्ट मुकाबले चौंतीस का स्कोर कर रखा है, हालांकि रह रह के अच्छी स्कोरिंग कर लेते हैं। डी विलियम्स की मैं बात करूँ, प्रॉपरली नंबर पाँच पर ही खेले, विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको देखने को मिलेंगे। अब यार ये बंदा ना एज ओपनिंग भी कर रहा था, तो अगर ओपन मेंशन होगा मैं आपको ऑलरेडी बताऊंगा टेलीग्राम चैनल पर। ओके, बता दूं आपको लास्ट के तीन मुकाबले ओपन नहीं किए, उससे पहले ओपन करते थे। ओके, लैंडी सिमंस उस समय ओपन नहीं कर रहे थे। जोश जागेसर की बात करें, प्रॉपर इनका मेन बॉलर जो कि पहला और तीसरा ओवर बॉलिंग करने के लिए आता है। जस्टिन की बात कर लेते हैं, एक ओवर की बॉलिंग लास्ट मुकाबले मिली, उससे पहले दो दो ओवर की प्रॉपर बॉलिंग करता है, ये पार्ट टाइम के रूप में बॉलिंग करते हैं। उसके अलावा इनको इन तीनों को उतनी बॉलिंग नहीं मिलती है। तो यही बैटिंग ऑर्डर के साथ में आपको पूरा इनका रिटर्न फॉर्म लिख दिया, तो आप इसको देख सकते हो। अब इनकी टीम से ऐसा बता दूं कौन कौन से खिलाड़ी हैं जो कि इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपके लिए, स्मॉल लीग हो चाहे ग्रैंड लीग की टीम हो। एल सिमंस आपकी टीम में होने चाहिए, डिलियन डोगलास आपकी टीम में होने चाहिए, डी चार्ल्स आपकी टीम में होने चाहिए मेरे भाई। इसके अलावा जोश जागेसर आपकी टीम में होने ही चाहिए, ठीक है। ये इनके मेन प्लेयर हैं। और अगर मैं बात करूं इन दोनों में से एक जोशुआ जेम्स और बता दूं आपको जस्टिन जोसेफ, ये दोनों में से किसी एक खिलाड़ी को प्रेफर मैं करूंगा। पहला बैटिंग करती है टीम, जोशुआ जेम्स इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, अच्छी स्कोरिंग कर लेते हैं और पहले बॉलिंग करती हैं, सॉरी यहाँ पर पहले बॉलिंग करती हैं तो जस्टिन जोसेफ आपके लिए मस्ट पिक हो जाएंगे। बाकी ये उतने कुछ खास नहीं रहते, तो इनको इनको उतना मौका मिल नहीं रहा है। एंटोनी एंथोनी प्रोविडेंस हालांकि बॉलिंग कर रहे थे शुरुआत में अच्छी खासी, बट यहाँ पर जीएल के चॉइस रहेंगे, इनके ओवर अभी काटे जा रहे हैं और कोई अदर गुड ऑप्शन नहीं है। आपको बता दूं जो भी अपडेट आएगी आपको फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम से जुड़ के रहना है, क्योंकि फाइनल बैटिंग बैटिंग ऑर्डर है ना, क्योंकि दस ओवर का मुकाबला है मेरे भाई, बहुत सारे बदलाव हो जाते हैं। तो जो भी बदलाव होगा, बैटिंग ऑर्डर में बदलाव हो गया, कोई नया खिलाड़ी खेल गया, तो सारी इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा यहीं पर। ज्वाइन कर लेना, कैसे ज्वाइन करना है देखो वीडियो अगर आप इस प्रकार से देख रहे हो, आपको जाना है सीधे कॉमेंट सेक्शन में, इस प्रकार से लिंक मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना, क्लिक करके ज्वाइन कर लेना, ठीक है। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक नहीं किया, वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि आपका प्यार और सपोर्ट मिलता है फिर काफ़ी अच्छा लगता है ऐसे आपके लिए स्टेट्स ढूंढने में, स्टेट्स निकालने में, आपको प्रॉपर जानकारी देने में, ठीक है। बात कर लेते हैं दूसरी टीम की, यानी pps की टीम की। अब देखो बात कर लेते हैं दूसरी टीम की, तो pps की टीम की बैटिंग ऑर्डर की मैं बात करूँ तो भाई एम जोसेफ आपको ओपन करेंगे एल जूलियन के साथ में, दोनों प्रॉपर ओपन कर रहे हैं, एक ऊपर आएंगे नंबर तीन पर, प्रॉपर डेथ में बॉलिंग भी करते हैं और बैटिंग तगड़ी कर रहे हैं। जे भूटान बहुत अच्छे प्लेयर, दोनों ऑलराउंडर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, बहुत अच्छी बल्लेबाजी भी कर रहे हैं और गेंदबाजी से विकेट भी निकालते हैं। इसके लिए बात कर लेते हैं जे केंट, इनका नंबर पाँच के खिलाड़ी जो कि हिटिंग के लिए रखे गए हैं। डेरोन की बात कर लेते हैं, भाई इनका नाम ही अजीब से, क्रोइक संक, जो कि आपको बता दूं आपको नंबर छः पर बैटिंग के साथ में बॉलिंग करके दे सकते हैं, कभी कभार बॉलिंग करते कभी नहीं करते, लास्ट मुकाबले नहीं किया, वरना उससे पहले बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहे थे। इनको बता दूं आपको कभी कभार ही बॉलिंग मिलती है, लास्ट के दोनों मुकाबले दो ओवर की बॉलिंग मिली, एक एक ओवर की बॉलिंग मिली है, वरना कभी कभार इनको ओवर काटे जाते हैं। यहाँ बात कर लेते हैं एरन नान की। देखो यार लगातार लास्ट में दो मुकाबले बॉलिंग कर रहे हैं, दो दो ओवर की बॉलिंग किया, एक मुकाबले में तीन विकेट निकाल लिया, वरना उतने विकेट लेने वाले बॉलर ये नहीं है। डी रिवॉर्ड्स की बात कर लेते हैं तो भाई दो दो ओवर की बॉलिंग कर रहा है, हालांकि लास्ट मुकाबले एक ओवर मिला बट विकेट टेकर है, विकेट निकालता है। बाकी ये दोनों उतने कुछ खास आपको देखने को नहीं मिलते।
इनकी टीम से बात करें तो फॉर्म आपके सामने है, कोई अदर प्लेयर नहीं खेलेगा, यही इनके प्लेइंग इलेवन रहेगी और यही आपको खेलते हुए देखेंगे, प्रॉपर यही बैटिंग ऑर्डर है, कभी चेंज ये लोग नहीं करते हैं। अब इनकी टीम से मैं बात करूँ तो एम जोसेफ आपके लिए मस्ट पिक रहेगा, क्योंकि अच्छा खासा कर रहा है। बाकी फॉर्म आप देखना चाहो तो देख सकते हो। इनकी टीम से इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात कर लेते हैं तो एम जोसेफ आपकी टीम में होना चाहिए। L Julian wicket keeper section में आपके लिए बेहतरीन ऑप्शन रहेगा। कूपर भूटान आपके लिए मस्ट पिक। डेरोन की बात करें तो ये भी आपकी टीम में होने चाहिए। इसके लिए बात करें किसी अदर प्लेयर को लेना है आपको तो भाई साहब डी रॉबर्टसन आपके लिए बेहतर ऑप्शन रहेगा। तो ये आपके लिए जो छः खिलाड़ी है ना, आपके लिए मस्ट पिक चॉइस, इनको अपने टीम में लीजिए। हाँ, बात आती है ग्रैंड लीग की टीम की, वो मैं आपको बताऊंगा। देखो यहाँ से ना जे कैंट इनकी टीम पहले बैटिंग करती है तो भाई साहब तगड़े हिटर हैं, अच्छी स्कोरिंग कर सकते हैं, इनको अपनी ग्रैंड लीग की टीम में हमें ट्राई करना है। इसके अलावा ए ननन कभी कभार रह रहा है कि अच्छे खासे विकेट निकाल लेते हैं, मतलब दो दो ओवर की प्रॉपर बॉलिंग मिल रही है और गुच्छे में विकेट देखा आपने तीन विकेट निकाल लिया है, तो कभी कभार ही विकेट निकालते हैं और गुच्छे में विकेट निकालते हैं, तो ये दोनों ग्रैंड लीग के अच्छे चॉइस रहेंगे। अब देखो बता दूं आपको, आइए समझते हैं भाई क्या रहेगी हमारी स्मॉल लीग की टीम और कैसे हम रोटेशन करके ग्रैंड लीग में कैप्टनसी वीसी बदलाव करके बेस्ट ग्रैंड लीग की टीम बनाएंगे। अब देखो जिनको वहाँ से समझ में नहीं आया वो यहाँ से समझ लेंगे भाई। भाई टीम सिलेक्शन कर लेते हैं। सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन में आओगे, आपको कितने ऑप्शन मिलेंगे तो भाई साहब तीन ऑप्शन मिलेंगे। एल जूलियन एज ओपनिंग कर रहे हैं, अच्छी स्कोरिंग कर रहे हैं, अपनी टीम में लीजिए। डेनियल की बात करें, स्टार्टिंग में ओपन करते थे तो अच्छी स्कोरिंग करते थे, आपको बता दूं, लेकिन लास्ट के तीनों मुकाबले इनसे ओपन नहीं कराएगा। और देखो शुरुआत में अच्छी कर रहा था क्योंकि ओपन कर रहा था। अब देखो देखने वाली बात होगी इनको ओपन कराया जाता है कि नहीं कराया जाता है। अभी के लिए उतने अच्छे ऑप्शन नहीं रहेंगे, नंबर पाँच पर खेल रहे हैं, हम जीएल की टीम में रोटेशन करके ट्राई करेंगे। एल जूलियन अच्छे ऑप्शन रहेंगे। जे कैंट की बात करें, प्रॉपर नंबर पाँच के बल्लेबाज लगातार स्कोरिंग नहीं करते, कभी कभार मौका मिलता है, जैसे मान लो ऊपर के बल्लेबाज आउट हो गए तो नीचे आकर अच्छी स्कोरिंग कर दिए, तो स्कोरिंग अच्छी कर लेते हैं, तगड़े हिटर हैं। तो मैंने ऑलरेडी बताया आपको दोनों नंबर पाँच पर खेल रहे हैं, जीएल में अच्छे चॉइस हो सकते हैं, जिनमें से कोई एक जिनकी टीम पहले बैटिंग करे हम ट्राई कर सकते हैं। एल जूलियन आपके लिए अच्छा ऑप्शन रहेगा। बैटिंग बात कर लेते हैं, कूपर आंख बंद कर लीजिए और अपने टीम में रख लीजिए। कैप्टनसी वीसी का बेहतर चॉइस, प्रॉपर नंबर तीन पर बैटिंग और एज अ दो ओवर की पूरी कंप्लीट बॉलिंग। एल सिमंस देखो बॉलिंग नहीं करते हैं, लास्ट मुकाबले एक ओवर की बॉलिंग करते हैं, विकेट निकाले, पर भाई साहब बहुत अच्छे क्वालिटी बल्लेबाज है, हिटर तगड़े हैं, रन बना सकते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे, दोनों को अपने टीम में लीजिए। मैक जो जोसफ का फॉर्म बेहतर है, एम जोसफ ने काफ़ी अच्छा किया, लगातार स्कोरिंग कर रहे हैं, हर एक मुकाबले टच में दिख रहे हैं, अपने टीम में ले चलो तो बेहतर रहेगा, एज ओपनिंग कर रहे हैं, अच्छी स्कोरिंग कर रहे हैं। लेकिन मैंने आपको ऑलरेडी बताया भाई साहब कि अगर टी वेबस्टर खेल जाते हैं तो एज ओपनिंग के साथ में आपको बता दूं भाई साहब दो ओवर की बॉलिंग भी करते हैं, एक ओवर स्टार्टिंग में और एक ओवर लास्ट में दसवां ओवर फेंकते हैं, तो विकेट टेकर भी हैं, तो खेलेंगे तो अपने टीम में पहले से फिक्स आ, आ जाएंगे, ठीक है, अभी के लिए खेलने रहे। प्रोविडेंस की बात कर लेते हैं, एंथोनी प्रोविडेंस है, ये दो प्रोविडेंस है, एक एंथोनी प्रोविडेंस है, एक एंटोनियो प्रोविडेंस है। तो ये बॉलिंग पहले स्टार्टिंग में कर रहे थे, बट इनके ओवर लास्ट के भाई छः मुकाबले कुछ खास इन्होंने किया नहीं है, बॉलिंग इनको मिल नहीं रही है, एक ओवर की बॉलिंग कभी कभार मिल जाती है, वरना कुछ खास नहीं कर पाए। स्टार्टिंग में इनको दो दो ओवर की प्रॉपर बॉलिंग मिल रही थी तो विकेट निकाल रहे थे, बट अभी के लिए हम ग्रैंड लीग में ट्राई करें तो बेहतर होगा, स्मॉल लीग में लेने लायक अभी प्लेयर नहीं है। रन की बात कर लेते हैं, सेम चीज़ कंसिस्टेंट नहीं रहते हैं, दो दो ओवर की बॉलिंग तो मिल रही है बट विकेट नहीं निकाल पाते हैं। आप नोटिस करेंगे लास्ट के कई मुकाबले बॉलिंग किए और एक आधा विकेट में ही मतलब छः में तीन विकेट निकाल लिए और उसके आगे हर एक मुकाबले फ्लॉप ही रहे। तो भाई साहब विकेट टेकर बॉलर नहीं है, हालांकि दो दो ओवर की प्रॉपर बॉलिंग मिल रही है, लेना चाहो तो अपने टीम में ग्रैंड लीग में हम ट्राई करेंगे, स्मॉल लीग में उतने बेहतर ऑप्शन नहीं रहेंगे। ये भी उतना कुछ खास नहीं रहते, इनको बॉलिंग उतनी मिलती नहीं, पार्ट टाइम के रूप में एक आधा ओवर की बॉलिंग मिल जाती है।
प्रॉपर बैटिंग सेशन में भले ही दे रखे हैं, बैटिंग आने की संभावना पूरी यहाँ पर इन दोनों इन तीनों की नहीं है, ठीक है। बैटिंग किसको मिल सकती है तो ए रन को कुछ और कुछ रन कर सकते हैं, और नीचे थोड़े खेलते हैं, बट बैटिंग आने की संभावना रहती है। दो दो ओवर की बॉलिंग कर रहा है तो ग्रैंड लीग में हम ट्राई करेंगे। एक तो हमारे ट्रंप प्लेयर ये हो गए और दूसरे हमारे कौन से हो गए, तो देखो अगर चाहो तो बहुत रिस्क लेना है तो ए प्रोविडेंस, एंटोनियो प्रोविडेंस अपनी टीम में आप ट्राई कर सकते हो। तो बाकी तीन ऑप्शन अच्छे रहेंगे और ये खेल जाते हैं तो अपने टीम में होने चाहिए। ऑलराउंडर में डी चार्ल्स, उसके बाद आपको देखने को मिलेंगे ये जो कि डी क्रुइसंग जो कि आपकी टीम में होने चाहिए। डोगलास अपने टीम में होंगे, भूटान अपनी टीम में होने चाहिए। चार आपके लिए अच्छे ऑप्शन, चारों को उठा लीजिए, इंपॉर्टेंट रहेंगे। जेम्स एक प्रॉपर बल्लेबाज है, नंबर चार पर खेल रहे हैं, तगड़ी हिटिंग कर लेते हैं, देखोगे आप रह रह के अच्छी स्कोरिंग कर लेते हैं। लास्ट मुकाबले अच्छी स्कोरिंग किया, तीस प्लस का स्कोर करने का मतलब मेरे भाई इकतीस का स्कोर मतलब करने का मतलब कि भाई तगड़ी पॉइंट मिल जाता है, दस ओवर का मुकाबला है। इसके आगे चार मुकाबले फ्लॉप रहे, उसके बाद हो गया आप तो भाई दो मुकाबले अच्छा स्कोरिंग किया, तो भाई नंबर कभी कभार तीन पर भी खेल जाते हैं ऐसे खिलाड़ी। बॉलिंग की सोटी नहीं रहती, बॉलिंग करते नहीं है, प्रॉपर बैट्समैन के रूप में खेल रहे हैं। चाहो तो ग्रैंड लीग की टीम में हम ट्राई करेंगे, भाई नंबर चार तक टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी कर रहे हैं तो जीएल में लेना तो बनता है, बट स्मॉल लीग में रिस्की प्लेयर रहेंगे। टी हिंट्स मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि भाई खेलेंगे तो नंबर पाँच पर खेलते भी हैं और एक ओवर की बॉलिंग स्टार्टिंग में, एक ओवर की बॉलिंग लास्ट में भी आते हैं, दो ओवर प्रॉपर बॉलिंग ये करते हैं। अभी के लिए खेल नहीं रहे वरना मिस कर रहे हैं अपनी टीम में, वरना लगातार स्कोरिंग भी करके देंगे और बॉलिंग से विकेट भी निकाल के देते हैं, पर अभी के लिए लास्ट के दो मुकाबले खेले नहीं। तो ये अपनी स्मॉल लीग की टीम में लेना चाहो तो रिस्क लेके ले सकते हो। प्रॉपर एक बैट्समैन है, SBS की टीम पहले बैटिंग करे तो ले सकते हैं, बट थोड़ा रिस्की रहेंगे, अदर गुड ऑप्शन कोई है नहीं। इनकी बात कर लेते हैं तो लास्ट के दो मुकाबले दो ओवर की और एक ओवर की बॉलिंग मिली है, बट कुछ खास नहीं कर पाते, उतने विकेट लेने वाले बॉलर नहीं है। बात कर लेते हैं बॉलिंग सेक्शन में, हालांकि बात कर ले जाएगा सर की तो विकेट टेकर है, पहला और तीसरा ओवर बॉलिंग करता है। देखो अगर पावर प्ले में ना कोई अच्छा बल्लेबाज हो, तगड़ा बल्लेबाज हो, हिटर बल्लेबाज हो, आपको लगता है कि आउट नहीं होगा तो भाई इनको ड्रॉप कर दीजिए। ग्रैंड लीग की टीम में हम ऐसा ही करेंगे क्योंकि भाई ये आते हैं पहला और तीसरा ओवर लेके जागे सर, तो उस केस में हो सकता है फ्लॉप हो जाए, कोई तगड़े हिटर रहेंगे तो अच्छी स्कोरिंग कर सकते हैं पहला और दूसरा और तीसरा ओवर के बीच में। तो उस केस में अभी के लिए तो ले रखा है टीम में, लेकिन छोड़ना चाहो तो छोड़ सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। जस्टिन जोसेफ की बात कर लेते हैं, एक मैच में अच्छे विकेट निकाल लिए, चार विकेट निकाल लिए, बाकी फ्लॉप ही रहे, लगातार फ्लॉप जा रहे हैं। आप नोटिस करोगे एक मुकाबले चार विकेट निकाले, बाकी उतना कुछ खास इन्होंने किया नहीं है। ये दो मुकाबले छोड़ दी जाए तो वरना कुछ खास इन्होंने भी किया नहीं है। रॉबर्टसन की बात कर लेते हैं, लगातार दो दो ओवर की कंफर्म बॉलिंग मिलती है, अपने टीम में लीजिए, विकेट टेकर है बंदा, ये विकेट निकालता है। आर विलियमसन खेलते हैं तो अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं, बट उतने अच्छे ऑप्शन अभी के लिए खेलेंगे नहीं तो रहेंगे नहीं भाई, तब खेलेंगे तो अपने टीम में जरूर लेंगे, क्योंकि बंदा अच्छा विकेट टेकर बॉलर है, भले इनका फॉर्म गड़बड़ था बट विकेट निकालता है बंदा, क्योंकि आर विलियमसन लगातार मैंने देखा है दस में बॉलिंग करने आता है। इसके अलावा इनको उतनी बॉलिंग मिलती नहीं, एक आध ओवर की बॉलिंग पार्ट टाइम में मिलती है। हेनरी को लास्ट मुकाबले बॉलिंग मिली नहीं, इनको कभी कभार बॉलिंग मिलती है कभी नहीं मिलती है। पर एंटोनियो प्रोविडेंस को तो बिल्कुल बॉलिंग नहीं मिलती, तो अदर कोई अदर गुड ऑप्शन है ही नहीं। तो भाई साहब जस्टिन जोसेफ एक अच्छा ऑप्शन है। यहाँ से आपको बता दूँ जे जेम्स आपके लिए अच्छा ऑप्शन है। ये दो ऑप्शन अभी के लिए मैं अपने टीम में जे जेम्स को ले रहा हूँ क्योंकि टॉप ऑर्डर बल्लेबाजी कर रहा है, रन कर सकता है अच्छा, अपनी टीम में इनको लेकर चल रहा हूँ। लेकिन आप चाहो तो इनके प्लेयर्स पे बिल्कुल जोसेफ को लेकर चल सकते हो, अदर कोई गुड ऑप्शन है ही नहीं, ठीक है।
अब देखो टीम बनती है मेरी इस प्रकार से, जहां पर मैंने अपनी टीम में कैप्टनसी दिया है जय भूटान को, वीसी दिया है एक ऊपर को। हालांकि चाहो तो आप इनको रिवर्स कर सकते हो। पांच ऐसे ऑप्शन जिनको आप कैप्टनसी वीसी बिल्कुल बना सकते हो। भाई दो तो ये रहने वाले जो कि तगड़े रहने वाले, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहे हैं, तगड़ी फॉर्म में है, जे भूटान हो गए और एक ऊपर हो गए। इसके अलावा डी चार्ल्स आपके लिए अच्छे ऑप्शन, नंबर तीन पर बल्लेबाजी भी कर लेते हैं, कभी कभार नंबर चार पर भी आते हैं। दो क्लास रहेंगे जो कि एज ओपनिंग करते हैं, बहुत अच्छी बल्लेबाजी कर लेते हैं और प्रॉपर एक बैट्समैन के रूप में आप चाहो तो यहाँ पर भाई साहब एल सिमंस, ऐसे बल्लेबाज जो कि लंबी इनिंग खेलते हैं, तो इन पांचों को कैप्टनसी वीसी आप कर सकते हो। अब एक लिए स्मॉल लीग की मैं बात करूँ तो जे भूटान कैप्टन है मेरे, वैसे हमारे यहाँ रहने वाले हैं एक ऊपर। ओके, लास्ट में बॉलिंग करने भी आते हैं दोनों के दोनों। अदर गुड ऑप्शन की बात करूँ तो आप डी चार्ल्स या फिर यहाँ पर डी डोगलास को आप स्मॉल लीग की टीम में कैप्टन सी वीसी कर सकते हो। ग्रैंड लीग की टीम में एल सिमंस की टीम पहले बैटिंग कर जाती है, आप इनको कैप्टन कर सकते हो। बाकी ट्रंप प्लेयर की मैं बात करूँ, ऑलरेडी मैंने बता दिया है, चुनिंदा मुश्किल से तीन खिलाड़ी हैं जिन पे हमें रिस्क लेना है और वो हम ट्राई करेंगे अपने जीएल की टीम में, रोटेशन करेंगे, कैप्टन सी वीसी का बदलाव करेंगे और जो भी मेरी फाइनल टीम बनेगी ओके इस मुकाबले में आपको छः जीएल की टीम प्रोवाइड करने वाला हूँ अपने टेलीग्राम चैनल पर, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको दे दिया, तो वहाँ से जुड़ जाना, क्योंकि ग्रैंड लीग काफ़ी तगड़ी यहाँ पर बनी हुई है और दस ओवर के मुकाबले में ग्रैंड लीग जीतना बहुत ईजी है। क्योंकि छः कॉम्बिनेशन आप बनाओ, कैप्टन सीवीसी का बदलाव करो और एक आधा प्लेयर, मतलब तीन प्लेयर ही ऐसे हैं जिन पर रोटेशन करना है। फाइनल टीम आपको मिलेगी टेलीग्राम चैनल पर, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको दिया, तो वहाँ से जुड़ जाना। बेस्ट ऑफ लक, धन्यवाद।